नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। मैं हूं आपका दोस्त अमित। आज के वीडियो में कवर करेंगे निफ्टी और bank nifty का इंडेक्स एनालिसिस, देखेंगे कुछ स्टॉक्स जहां पर एक्सपेक्ट करते हैं हम अच्छा खासा मोमेंटम हो सकता है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी से। तो देखो निफ्टी में अगर आप देखोगे तो आज का ट्रेडिंग सेशन और मंडे का ट्रेडिंग सेशन ऑलमोस्ट सेम था। एक चीज़ देखिए, हमने जो बनाई थी ये वाली जो ट्रेंड लाइन है, ये वाली ट्रेंड लाइन जो हमने बनाई थी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये बहुत अच्छे से अपने लिए हेल्प कर रही है। इसमें सबसे मेन ऑब्जर्व करने वाली चीज़ क्या है कि मार्केट ने जब भी इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ओपन किया है और इस ट्रेंड लाइन को एक ब्रेकडाउन दिया है, यहाँ से एक शार्प सेलिंग आई है। हमने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी ये कैंडल जो इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी है, इसके बाद जैसे ट्रेंड लाइन के नीचे आया एक अच्छा का सिग्नल मिला तो हमने इसको सेल किया और एक अच्छा खासा ट्रेड हमें यहाँ मिला। आज एग्जैक्टली हम लोगों ने सेम चीज़ की है। पहले 15 मिनट्स के लिए हम लोगों ने वेट किया, मार्केट इस ट्रेंड लाइन के आसपास देखे यहाँ पर हॉवर कर रहा था। यहाँ पर थोड़ा मैं क्लियर कर देता हूँ एक बार, मार्केट यहाँ पर घूम रहा था और उसके बाद फाइनली क्या हुआ, मार्केट ने यहाँ पर एक अच्छा खासा ब्रेकडाउन दिया। आज मैंने ट्रेड लिया कब है, आज मैंने ट्रेड लिया, थोड़ा जूम करता हूँ चीज़ों को। आज मैंने ट्रेड लिया कब है, आज सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी ट्रेड आराम से लेना, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा डिसाइसिव था। मार्केट गैप अप ओपन हुआ था, जिन्होंने भी 18,200 का कॉल जो हमारे कहने पर ओवरनाइट पोजीशन कैरी किया था, बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ है। हमने इसको कुछ तो भी जहाँ तक मुझे याद है सिक्सटी सिक्सटी के आसपास बाय करने के लिए कहा था और <coughs> सॉरी ये आज 105 से लेके 120 के रेंज में लोगों ने प्रॉफिट बुक किया है। ऑलमोस्ट पैसा डबल होते हुए नजर आया है। सिक्सटी सेवेंटी के आसपास था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, लेकिन पैसा बहुत बढ़िया बना है यहाँ पर। आज ये प्रॉफिट बुक करने के बाद सबसे पहली चीज़ जो हम लोगों ने आज की है वो है कि आ, आज इंट्राडे का ट्रेड कहाँ एंटर करना है। इंट्राडे का ट्रेड जो है वो मैंने इस कैंडल के लो को ब्रेक करने के बाद एंटर किया हुआ है। बहुत अच्छे से मिला है। देखिए यहाँ जैसे ही एक ब्रेक हुआ, थोड़ा सा ऊपर गया, स्टॉप लॉस मैंने यहाँ पे लगाया हुआ था और एक अच्छा खासा ट्रेड मिला है यहाँ पर। यहाँ पर थोड़ा सा मार्केट साइडवेज गया है, उसके बाद देखो आप काफ़ी देर तक मार्केट एक रेंज में रहा है और एक बार अच्छा खासा बाउंस आया। बाउंस आके सेकेंड टाइम जब वापस आया, जैसे ही इस लो को ब्रेक किया है मार्केट ने, यहाँ पर आपको बहुत तेज़ी से बहुत फास्ट मूवमेंट मिला है। 18,200 का पुट जो हमने कहा था, आप नज़र बना के चलिए, ये कुछ तो भी मुझे लगता है कि 59 से लेके 65 के रेंज में था और ये ऑलमोस्ट 99 से 102 के रेंज तक शूट हुआ है। तो आपको सही टाइम पर, अगर आप ऑप्शन बायर हो तो आपको सही टाइम पे एंट्री करनी है, आपको घात लगा के बैठना पड़ता है अगर आप ऑप्शन बायर हो तो। सेलर हो तो आपको व्यू अपना ट्रेंड डिसाइड करना पड़ता है और उस हिसाब से आप कर सकते हो। लेकिन अगर आप बायर हो, अगर आपके पास कैपिटल लिमिटेड है तो आपको ऐसा ट्रेड करना। और अगर आप बायर हो तो बायर होना कोई बुरी बात नहीं है। बहुत लोग कहते हैं बायर में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है, लेकिन अगर आप सही से मार्केट को पकड़ लेते हो तो बहुत बढ़िया पैसा बनता है इवन बीइंग अ बायर। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या थी आज, आज देखिए मार्केट बड़ा ईजीली आज इसने पैसा दिया। पहला यहाँ पर आज अच्छा खासा एक फॉल मिला, यहाँ से लेके यहाँ तक ऑलमोस्ट आपको एक पचास से सत्तर पॉइंट का फॉल मिला, which gave you almost ten to fifteen percent return in your option premium. उसके बाद मार्केट एक साइडवेज गया। देखिए मार्केट को समझिए आप, सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि समझ के अगर आप पैसा कमाओगे तो आपको ट्रेडिंग करने में आसान आएगा। अब यहाँ पर देखिए ऑलमोस्ट कहाँ से है, अ, अगर मैं देखूँ तो ये करीबन साढ़े ग्यारह बजे से लेके ऑलमोस्ट ढाई बजे तक मार्केट साइडवेज जोन में था और इसके बाद एक ब्रेकडाउन आया है। तो ये ब्रेकडाउन जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये समझ में आ रहा है कि तीन घंटा मार्केट कहीं नहीं गया और उसके बाद ब्रेकडाउन है तो मोमेंटम कितना फास्ट आएगा। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल पर अगर आप जुड़े हो तो मैं टेलीग्राम चैनल पर भी अपडेट देता रहता हूँ। और इसके पीछे सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न ये था कि आज मैंने अराउंड 240, जो ढाई में बोल रहा हूँ, 240 के आसपास कहा था कि ऊपर की तरफ 18,200, 18,250 और 18,300 पे देखिए कितनी कॉल राइटिंग बैठे हैं, कितने कॉल राइटर्स बैठे हैं, रफली 3 सी आर कॉल राइटर्स बैठे हैं। इतने अगर ऊपर कॉल राइटर्स बैठे रहेंगे तो मार्केट कैसे ऊपर जाएगा। ये मैं यहाँ कह रहा हूँ, the call writers will not allow Nifty to go up, so risky traders can take a quick trade in PE. मैंने क्लियर क्लियर यहाँ कहा था कि यहाँ से मार्केट एक, एक डाउन साइड ले सकता है। और देखिए उसके बाद आप जाके टाइम चेक कर लीजिए, 240 का टाइम है, यहाँ पर आप जाके चेक कर लीजिए कि मार्केट ने गिरना कब स्टार्ट किया। ये देखिए एग्जैक्टली उसी 15 मिनट कैंडल दिख रहा हूँ मैं आपको, यहाँ पर 3 मिनट्स या 5 मिनट्स की कैंडल भी दिखाता हूँ। आप देखिए मार्केट ने कहाँ से गिरना स्टार्ट किया है, ये देखिए आप यहाँ पर नीचे देख सकते हो टाइम, यहाँ पर आपको टाइम दिखेगा टू हन-, टू थर्टी नाइन, टू फोर्टी की कैंडल है ये। तो यहाँ पर एग्जैक्टली जब मैंने पोस्ट किया तभी मार्केट ने गिरना स्टार्ट किया, क्योंकि हमें वो सिग्नल क्लियर क्लियर नज़र आ रहा था कि यहाँ से मार्केट गिर सकता है। इन चीज़ों को आप समझिए, छोटी-छोटी चीज़ें हैं लेकिन आसान है, लेकिन आपको ये बहुत बढ़िया प्रॉफिट कमा के देंगी। अब कल है एक्सपायरी, एक्सपायरी में ट्रेड क्या करना है, तो एक्सपायरी में ट्रेड करने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये है कि कल के ट्रेडिंग सेशन में मार्केट 18,080 के नीचे ना जाए, क्योंकि ये जो लेवल है थर्टीन, 18,080, 18,050, ये एक अच्छा खासा लेवल है। मुझे लगता है यहाँ पर एक बार मार्केट होल्ड कर सकता है। आज मार्केट ने कहाँ होल्ड करने की कोशिश की, सबसे पहले मार्केट नीचे आया फिर ऊपर गया, जो यहाँ का क्लोजिंग था इसके पास मार्केट ने होल्ड करने की कोशिश की, यहाँ से एक ब्रेकडाउन आया। अब मार्केट ये लेवल के आसपास होल्ड कर रहा है जो ये वाली क्लोजिंग है। तो प्रीवियसली इस क्लोजिंग के पास होल्ड किया, अब इस क्लोजिंग के पास होल्ड कर रहा है। मुझे लगता है कि ये एक रेंज बन के आएगी, ये एक रेंज बन के आएगी 18,000 से लेकर 18,080 के बीच में, जहां पर मार्केट एक बार रुकने की कोशिश कर सकता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट कल मैं अवॉइड करूंगा ट्रेड करना। I would like to repeat, कल मैं अवॉइड करूंगा ट्रेड करना, क्योंकि मुझे लगता है looking at the OI data कि मार्केट एक रेंज में रह सकता है। जिस हिसाब से ओआई बना हुआ है वो है 18,000 से लेके 18,200। ये एक रेंज बन सकती है। दोनों ही तरफ बहुत तगड़ी कॉल राइटिंग और पुट राइटिंग हुई है, तो ये एक रेंज के अंदर मार्केट फंस सकता है और दिन भर ऐसे वॉलेटिलिटी हो सकती है। तो अगर आप को मार्केट में ट्रेंड नहीं समझ रहा है, एक डायरेक्शन में नहीं जा रहा है मार्केट, तो please try to avoid trading in market for tomorrow. क्योंकि मार्केट में देखिए आज जो गिरावट आ गई है वो अच्छी खासी गिरावट आ गई है। मैं अगर आपको ओआई डेटा यहाँ पर दिखाऊँ तो ओआई डेटा में आपको समझ में आ जाएगा। ये देखिए 18,000 के पुट के पास ऑलमोस्ट वन सी आर यहाँ बैठे हुए हैं, 18,100 पर ऑलमोस्ट 50 लाख बैठे हैं। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट 1.6 सी आर से 1.7 सी आर के आसपास पुट राइटर्स बैठे हैं। ऊपर की तरफ देखो 18,200, 18,300, ये करीब करीब 2.5 सी आर है। तो दोनों ही तरफ तगड़ी राइटिंग है, इसलिए मुझे लगता है कि 18,000 से लेके 18,200 के बीच में एक अच्छा खासा यहाँ पर एक वॉलेटिलिटी वाला जोन हो सकता है। हो सकता है ऊपर जाए तो मार्केट फंस जाए, नीचे जाए तो मार्केट वापस से बाउंस हो जाए। तो स्मार्ट अगर ट्रेडर हो तो आप कर सकते हो कि 200 के आसपास जाए, वहाँ पर आप पुट बाय कर लीजिए, नीचे आए अगर 18,000 के आसपास तो कॉल बाय कर लीजिए। लेकिन अगर आप स्मार्ट, क्विक और फास्ट ट्रेडर हो तो ही, वरना आप यहाँ पर अवॉइड कीजिए। आप देखते हैं bank nifty. Bank nifty में भी आज एक अच्छा खासा ट्रेड बना हुआ है और bank nifty ने आपको मौका इनिशियली नहीं दिया, क्योंकि देखिए खुलते ही मार्केट में एक सेलिंग आ गई और उसके बाद दिन भर एक रेंज में रहा है मार्केट। आज का हाई क्रॉस नहीं कर पाया है। यहाँ पर जब सेकंड अटेम्प्ट में इसने हाई क्रॉस करने की कोशिश की और यहाँ पर जब फेलियर आया तो यहाँ पर एक स्मार्ट प्लेयर को ट्रेड बना, लेकिन at the end of the day कहाँ क्लोज हुआ मार्केट? लो पर। और लो कहाँ था? जो आज का लो बना था वहीं पर मार्केट ने क्लोज किया है। तो वापस मुझे लगता है bank nifty में सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जो रहेगा वो रहेगा 41,500। ये एक बहुत क्रूशियल लेवल है। जब तक इसको नीचे तोड़ेगा नहीं हम सेल नहीं करेंगे, और जब तक 42,000 का क्रॉस नहीं करेगा हम यहाँ बाय नहीं करेंगे, क्योंकि 42,000 पर सबसे ज़्यादा कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं और 41,500 पर सबसे ज़्यादा पुट राइटर्स बैठे हुए हैं। तो ये एक 500 पॉइंट की रेंज हो सकती है कल के लिए भी। मुझे लगता है यही मार्केट कल के दिन दिन भर निकाल देगा वॉलेटिलिटी में। अगर मार्केट ने गैप अप या गैप डाउन ओपन किया तो फिर सिनेरियो बदल सकता है। गैप डाउन अगर 41,500 के नीचे आया तो मार्केट एक बार डिप देगा, बहुत तेज़ी से डिप देगा और फिर वापस से ऊपर रिट्रेस करने की कोशिश करेगा, जो 41,800 के आसपास या 700 के आसपास एक बार रजिस्टेंस लेगा। अगर 42,000 के ऊपर खुलता है तो मार्केट ये नीचे आके 41,900 का ही रेक सपोर्ट ले लेगा और ऊपर ऐसे चलता रहेगा। लेकिन looking at the international market मुझे लगता है कि कल मार्केट एक रेंज बाउंड हो सकता है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कल मैं ट्रेड नहीं करूँगा। मुझे लगता है कि कल यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा फंस सकते हैं, या फिर आपको अगर ट्रेड करना भी है तो बहुत कम क्वांटिटी में आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। आज डीवी स्लैब बहुत अच्छी तरीके से ट्रेड गया है। देखिए आज सबसे बड़ा प्रॉफिट डीवी स्लैब में दिया है। मैंने कल ही कहा था कि यहाँ पर डीवी स्लैब में एक अच्छी खासी गिरावट आई है और ये गिरावट जितनी बड़ी है इतनी ही बड़ी आप लोगों को आगे आते हुए दिख सकती है। तो आज बढ़िया करीबन 65-70 पॉइंट्स के आसपास मुझे मिले हैं। मैंने फ्यूचर शॉर्ट किया था डीवीज लैब का कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं जिन लोगों ने भी वीडियो देखा था डिवीज लैब में आपको प्रॉफिट हुआ है कि नहीं। क्वांटिटी नहीं बताना है, प्रॉफिट नहीं बताना है, बस आपने ट्रेड लिया था, प्रॉफिट हुआ कि नहीं, बस इतना आप यहाँ पर डाल सकते हो। अब कल के लिए जो पहला स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है M N M. M N M में हमें लगता है कि यहाँ पर आप एक अच्छा खासे रेंज में चल रहा है एम एन एम, ये देखिए, और मुझे लगता है कि ये एक रेंज का ब्रेकडाउन दे सकता है। तो हमें कहाँ सेल करना है, हमें सेल करना है वन थ्री थ्री जीरो के नीचे। टारगेट होगा ट्वेंटी फोर, सेवनटीन और इलेवन का। छोटा स्टॉप लॉस लगाएंगे थर्टी सिक्स का। काफ़ी एक टाइट रेंज में है, तो ब्रेकडाउन अगर आता है तो ये जो हाई है इसके लो के नी-, इसके, इसके नीचे आ जाएगा, इसके नीचे एक ब्रेकडाउन आ जाएगा, तो हम थोड़ा सा यहाँ पर एक अच्छा खासा ट्रेड इंट्राडे के लिए एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो दूसरा स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है बैंक ऑफ बड़ौदा। देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा बहुत अच्छा चल रहा है। हमने बैंक ऑफ बड़ौदा को रेकमेंड किया था बहुत अर्ली स्टेज में, आ, करीबन 110, 115 जब यहाँ पर एक्यूमुलेशन हो रहा था, तो आ, हमने पोजिशनल बाय यहाँ पर रेकमेंड किया था हमारे प्रीमियम ग्रुप के ऊपर। और आ, होल्ड करके रखिए। डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि बहुत लोगों ने, बहुत फॉलोअर्स ने, बहुत हमारे फैमिली मेम्बर्स ने इसको होल्ड किया हुआ है। हंड्रेड नाइन्टी फाइव, नाइन्टी एट के लेवल पे बाय किया था हम लोगों ने, और अभी भी मुझे लगता है कि यहाँ पर वन हंड्रेड एंड सिक्सटी एट के ऊपर अगर निकलता है तो एक अच्छा खासा ट्रेड बनेगा, जहां पर 175 तक के टारगेट्स आपको आते हुए दिख सकते हैं। कंडीशनल ये है कि कल bank nifty आपको 42,000 क्रॉस करे तो ही ये लेना है। बैंक ऑफ बड़ौदा का ट्रेड जो है वो 42,000 अगर bank nifty क्रॉस करने की तरफ बढ़ता है तो ही आपको लेना है। 168 के ऊपर अगर निकलेगा तो बाय करना है, छोटा सा स्टॉप लॉस लगाना है, 166 का एक स्टॉप लॉस रहेगा आपका, और 172, 175 के बड़े टारगेट्स के लिए यहाँ पर आप बैंक ऑफ बड़ौदा में ट्रेड कर सकते हो। तो तीसरा स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया हुआ है ये है आईसीआईसीआई प्रू। आईसीआईसीआई प्रू में देखिए एक लेवल बन के आ रहा है और ये लेवल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये लेवल है 500 का। इस लेवल के पास मल्टीपल टाइम्स देखिए आप कितने दिन से यहाँ हॉवर कर रहा है और मुझे लगता है कि एक बार ब्रेकडाउन करने की कोशिश करेगी। ये कैंडल है जहाँ पर हमने एक बार ट्रेड किया भी था, लास्ट टाइम भी मैंने दिया था यहाँ पर। अब मुझे लगता है कि 498 के नीचे अगर आता है तो यहाँ पर हमें सेल करना है। 501 का हमें एक एसएल लगाना है। 495 और 491 के दो टारगेट्स होंगे हमारे। तो इस हिसाब से हम लोग आईसीआईसीआई प्रू में अगर ये 95 के नीचे क्लोज करता है तो मैं कहूँगा पोजीशन कैरी कीजिए। यहाँ पर आपको फोर four hundred eighty five, four hundred eighty three तक के लेवल्स दिख सकते हैं। तो 95 के नीचे अगर आता है पोजीशंस कैरी कीजिए अगर आप फ्यूचर्स में शॉर्ट कर रहे हो तो, और आप अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को मूव करते रहिए जिससे कि आपका प्रॉफिट अच्छा खासा बढ़ते रहेगा। ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स देना ना भूलिए अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, जो लोग मार्केट में हैं उनके साथ आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning.